ઈન્સ્ટિટ્યુટ ઓફ કંપની સેક્રેટરી ઓફ ઇન્ડિયા દ્વારા ફુલ ડે સેમિનાર સુરત ચેપ્ટરનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. ઈન્સ્ટિટ્યુટ ઓફ કંપની સેક્રેટરી ઓફ ઇન્ડિયાએ કંપનીની સેક્રેટરી એક્ટ ઓગણીસો એંસી હેઠળ કંપનીની સેક્રેટરીઝ અને વ્યવસાયના વિકાસ અને નિયમન માટે રચાયેલા પ્રીમિયર નેશનલ પ્રોફેશનલ બોડી છે. સુરત ચેપ્ટરના ચેરમેન સી.એસ પ્રશાંત કથીરિયા અને રીજનલ કાઉન્સિલ મેમ્બર સી.એસ ભાવેશ રાવલના માર્ગદર્શન હેઠળ ફુલ ડે સેમિનારનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. આ સેમિનારમાં મુખ્ય અતિથિ તરીકે ઈન્સ્ટિટ્યુટ ઓફ કંપની સેક્રેટરી ઓફ ઇન્ડિયાના પ્રેસિડેન્ટ સી.એસ મનીષ ગુપ્તા હાજર રહ્યા હતા અને વિદ્યાર્થીઓને માર્ગદર્શન આપવામાં આવ્યું હતું.
आज सूरत में सी एस कंपनी सेक्रेटरी के जो है आज सेमिनार रखा गया। स्टूडेंट्स के बीच में अ, जो सेमिनार्स हैं वो रखे गए। क्या टॉपिक्स जो है वो मेन किस तरह से रखे गए थे? हमारे साथ नेशनल हेड यहाँ पे है, रीजनल हेड है, सिटी हेड है, चेयरपर्सन है, उनसे बात करेंगे। जी सर, अ, आज जो सेमिनार था उसके अंदर क्या टॉपिक्स को मेन हाईलाइट किया गया था?
आज के सेमिनार में हम लोगों ने कैपेसिटी बिल्डिंग पे ध्यान देते हुए हमारे जो मेंबर्स सूरत में हैं उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए हमने दो विषयों पे प्रोग्राम रखा है। एक विषय हमने रखा है कि आपने कैसे एनसीएलटी में अपीयर होना है, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और क्या कोर्ट क्राफ्ट और प्रोसीडिंग्स के बारे में जानकारी दे रहे हैं। उसमें हमने मुंबई से हमारे एक्सपर्ट को बुलाया है जो पूरी जानकारी देंगे। उसके बाद दूसरा विषय हमने रखा है एनुअल फाइलिंग पे, क्या एनुअल फाइलिंग में चेंजेस आए हैं, किस तरीके से उनको इस साल की फाइलिंग पे ध्यान देना है और किस तरह से प्रिपेयर करना है, नोटिस बनाने हैं और फाइलिंग करके कंप्लीट करना है, उस पर पूरी जानकारी दी जाएगी।
जी, अ, क्या लगता है सूरत में जो फ़िलहाल सी ए, सी एस का जो जो रेशियो है वो थोड़ा कम दिखता है, वो ये सेमिनार्स और ऐसे कई सेमिनार्स के द्वारा इसका जो रेशियो वो कितना बढ़ सकता है?
देखिए, जो कम आपको लग रहा है, लेकिन मैं बोलूँगा कि हमारी जो ग्रोथ है सूरत में वो बिल्कुल ठीक चल रही है, जो हमारा थॉट प्रोसेस है उसके हिसाब से। आने वाले टाइम में हम लोगों ने कैरियर अवेयरनेस शुरू किए हैं, हर स्कूल में, हर कॉलेज में हम लोग कैरियर अवेयरनेस कर रहे हैं। हमारे यहाँ पे जो, जो यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके साथ हमारे एम ओ यूज़ हैं, जिसके अंदर हम एकेडमिक कनेक्ट के थ्रू उनसे कोलैबोरेट कर रहे हैं। और आने वाले टाइम में सूरत जैसे हमेशा से हब माना गया है टेक्सटाइल का, डायमंड का, और जिस तरह से यहाँ पे प्रोग्रेस हो रही है, तो मुझे लगता है कि जैसे जैसे रिकॉग्निशंस और अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे बढ़ेंगी तो और मेंबर्स यहाँ पे और स्टूडेंट्स इस प्रोफेशन को चूज़ करेंगे और आने वाले टाइम में मेंबर्स का आंकड़ा यहाँ पे बढ़ेगा।
जी जी जी। अ, किस तरह से ये जो, अ, जो गवर्नमेंट जॉब्स होती है उसके अंदर सी एस का रोल मेन क्या, अ, रोल प्ले होता है?
CS basically works as a compliance officer, governance professional. जो भी कंप्लायंसेज एज पर लॉज होते हैं वो that governs and that done by the company secretaries. So government companies या फिर प्राइवेट कंपनीज या public companies, company secretary basically plays role as a compliance officer.
जी तो ये जी ट्वेंटी जो समिट चल रहा है उसके अंदर सी एस का कितना रोल हो जाता है?
जी ट्वेंटी के अगर आप सब ये देखेंगे, टॉपिक्स देखेंगे, तो हमारा जो सी एस का गो ग्लोबल करके जो हमारा अभी ग्लोबल प्रोफेशन करने का हमारे प्रेसिडेंट सर का जो उद्दिष्ट है, तो जी ट्वेंटी के अंदर हमारा बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है और वो जी ट्वेंटी के जितने भी सब कुछ है टॉपिक्स है, उसी के ऊपर हमारा नेशनल कन्वेंशन जो वाराणसी में दो तीन चार को नवंबर को होने वाला है, तो उसी के ऊपर पूरा डिस्कशन होने वाला है।
जी, सी एस की बात करें तो स्टूडेंट्स सूरत में काफ़ी सारे हैं जो सी एस हैं, तो ये जो आज जो सेमिनार्स है उसके अंदर कितने स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया?
के अराउंड फोर्टी टू फिफ्टी स्टूडेंट्स ने आज पार्टिसिपेट किया है एंड डेफिनेटली हमारे प्रेसिडेंट सर आए हैं तो तो उनसे भी इनकरेजमेंट मिलेगी एंड यही स्टूडेंट आगे जाके भी बताएंगे कि हमको मौका मिला था प्रेसिडेंट सर से मिलने का। तो डेफिनेटली जो स्टूडेंट के अंदर कॉन्फिडेंस है, जो जो स्टूडेंट अपने आप को लो फील करते हैं और स्ट्रेस फील करते हैं, वो डेफिनेटली इस चीज़ को आगे लेके जाएंगे और हमारे स्टूडेंट सक्सेसफुली एक दिन ज़रूर बहुत सारे मेंबर्स के रूप में सामने आएंगे। और जो आज फाइव सिक्सटी थ्री का हमारा मेंबर का रेशियो, वो डेफिनेटली थोड़े ही टाइम पे सात सौ, आठ सौ या हज़ार के पार जा सकता है।
आज के प्रोग्राम में हमारा इंस्टीट्यूट का जो कार्यक्रम किया है, इसमें बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स और मेंबर्स भी आए। स्टूडेंट जनरली अपने लेवल पे पढ़ के पास होते हैं, लेकिन जब वो ऐसे प्रोग्राम्स को कनेक्ट करते हैं, अपनी टॉप लीडरशिप से मिलते हैं, प्रेसिडेंट से मिलते हैं, तो उनमें एक अलग सा मोटिवेशन आता है। और वो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो कि अपने भावनात्मक रूप में सवाल रहते हैं मन में, लेकिन कभी इसका सोल्यूशन नहीं आता। वो सवाल वो सामने प्रेसिडेंट से मिलके बात करके क्लियर करते हैं। इंडस्ट्री में क्या प्रोस्पेक्टिव है, भविष्य में उसका क्या है, वो अपने आप को दस साल बाद, बीस साल बाद कहाँ देखना चाहता है कंपनी सेक्रेटरी अपने आप को, वो सारी चीज़ें वो लीडरशिप से देख के पता पड़ती है। और चूंकि वो नए नए स्टूडेंट पास आउट हुए हैं या वो मेंबर बने हैं, तो उनको जो उस जर्नी में जो प्रॉब्लम्स आई है, जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम जो आज हमको नहीं पता पड़ेगी उनको पता पड़ेगी, वो भी हमसे शेयर करते हैं। तो इसके लिए प्रेसिडेंट एक open to one to one talk भी रखते हैं, जिसमें हमको सारा अपडेट होता है।
जी जी जी, ये जो सी एस के लिए जो नॉलेज है, बच्चों के लिए जो नॉलेज है, स्टूडेंट्स के लिए, वो कितनी ज़रूरी हो जाती है? आप वेस्टर्न रीजन से बिलोंग जिससे आपने होल्ड अप किया हुआ है, तो क्या नॉलेज और क्या एक्नॉलेजमेंट कितनी ज़रूरी है?
ये बहुत ज़रूरी है और जहाँ मैं देख रही हूँ आज सूरत चैप्टर जो है वो एकेडमिकली बहुत ग्रो कर रहा है, थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर। और जब हम सुबह आए तो सारे स्टूडेंट्स ने हमसे मुलाकात करी, प्रेसिडेंट सर से मुलाकात करी, अ, मैं वेस्टर्न रीजन की चेयरपर्सन हूँ, मेरे से मुलाकात करी, सारी काउंसिल से मुलाकात करी और वो खुद बहुत उत्साहित है। हमें देख करके वो बहुत उत्साह में आए और उनको एक दिखाई दिया कि आज से चार साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल बाद वो हम में से किसी स्टेज तक पहुँच सकते हैं। और बहुत एकेडमिकली ग्रो कर रहा है सूरत चैप्टर, अलग अलग टॉपिक्स पे, अलग अलग विषयों में, आज ही नहीं रेगुलर इंटरवल्स पे यहाँ पे प्रोग्राम्स होते हैं जहाँ पे बाकायदा स्टूडेंट्स को, फ्रेशर मेंबर्स के लिए, उनके नॉलेज अपग्रेडेशन के लिए, कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए बहुत कुछ आयोजित किया जाता है।